हाई फ्रिंज मैं हुनिवेधिता बिग बॉस 14 में अभिनव शुकला और रुबिना दिलाइक की जोड़ी सबको काफी पसंदा रही है दोनों के आपसी तालमेल की बात करें तो दोनों ही एक दूसरे को कमजोर पढ़ने पर संभाल लेते हैं यही वज़ा है कि दोनों की केमिस्ट्री लोगों के दिल में चाप छोड़ रही है ऐसे में दोनों ने बिग बॉस के हाल ही के एपिसोड में उनकी इस स्ट्रॉंग केमिस्ट्री और सफल शादी का मंतर घरवालों को बताया है दरसल वूट की तरफ से एक वीडियो शेयर किया गया है जिसमें एली गोनी और जस्मिन भसीन के साथ चर्चा में अभिनव शुकला और रुबिना दिलाइक ने अपनी खुशाल शादी का राज बताया है वैसे आपको बता दें ये एक अंसीन वीडियो है जिसमें जस्मिन बता रही है कि अभिनव शुकला ने उन्हें रुबिना के साथ सफल शादी को लेकर क्या बताया जस्मिन के मताबिक अभिनव ने उन्हें शादी के पाँच फायदे बताये थे अभिनव के मताबिक रुबीना से शादी करने के बाद उनका sleeping pattern काफी सुधर गया है अब वो time पर सोते हैं और time पर ही उठ जाते हैं ऐसे में उनके जिंदगी में काफी अनुशासन आ गया है वहीं क्योंकि रुबीना काफी अच्छा cook करती हैं अभिनव इसे भी अब शादी का एक फाइदा मानते हैं उनकी माने तो शादी के बाद उन्हें रोज अच्छा खाना मिलता है अभिनव ये भी मानते हैं कि रुबीना से शादी होने के बाद उनका dressing sense काफी सुधर गया है पहले वो सिर्फ grey और हरे रंग के कपड़े पहनते थे लेकिन अब वो काफी अलग-अलग variety पहनते हैं सिर्फ यही नहीं अभिनव के मताबिक शादी के बाद उन्होंने कई बहतुरीन देश खूम लिये हैं रुबीना संग उन्होंने काफी travel किया है ऐसे में उनकी जिन्दगी में ये chain भी शादी के बाद ही आया है यही नहीं जब अभिनव से पूछा गया कि रुबीना से शादी करने के बाद नुकसान कौन से हैं इस पर अभिनव ने कहा नुकसान कोई नहीं है सिर्फ वाइदे हैं इस पर अली गोनी ने भी मजाग करते हुए कहा शादी शुदा वेक्ती इंस्टाग्राम पर डारेक्ट मेसेज में रिपलाई नहीं कर पाते इस पर रुबीना ने कहा ऐसा नहीं है न मैंने आज तक फोन उठाया है देखना तो दूर की बात है जब अभिनव बॉइफरेंट था तब भी मैंने फोन चेक नहीं किया वहीं इस बात के पुछ्टी करते हुए अभिनव कहते हैं हमारे हाथ में होता है हमें अपने पार्टनर को सिक्योर या इंसिक्योर करना है बता दें कि शो में दोनों के साथ रहने पर भी सब ही अभिनव को रुबीना के नाम से ही ताने मारते हैं लेकिन दोनों की केमिस्ट्री इतनी स्ट्रॉंग है कि दोनों की रिष्टे पर इसका कोई खास फर्क नहीं पड़ता